नमस्कार, आप देख रहे हैं VK news, मैं हूं दिवाकर विक्रम सिंह। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री Anthony Albanese ने जब प्रधानमंत्री narendra modi ने ऑस्ट्रेलिया का दौरा किया था तो एक बयान देकर के उन्होंने पूरी दुनिया को चकित कर दिया था, और वो ये था कि pm modi पूरी दुनिया के बॉस हैं। ये एक ऐसा कार्यक्रम था जब वहां पर भारतीय समुदाय के लोग एनआरआईज इकट्ठा हुए थे और इतनी बड़ी तादाद में जब लोगों को इकट्ठा होते हुए उन्होंने देखा और प्रधानमंत्री के प्रति उनका लगाव देखा तो अल्बनीज ने तात्कालिक प्रतिक्रिया में यही कहा कि दुनिया को राह दिखाने वाले pm modi सचमुच में वर्तमान वैश्विक राजनीति में बॉस की स्थिति प्राप्त कर चुके हैं। पीएम का बॉस कहना narendra modi ने उसे बहुत ही सहृदयता के साथ स्वीकार किया था और उसके बाद उस पर पूरी दुनिया ने राजनीतिक टिप्पणी की थी। अखबारों में और सोशल मीडिया के जरिए भी उस पर टिप्पणियां हुई थी। लेकिन कनाडा की एक घटना के बाद जब ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और ब्रिटेन ने कनाडा को सलाह दी कि दोनों देशों के संबंधों को ध्यान में रखते हुए हर एक देश को दूसरे देश के संप्रभुता की रक्षा करनी चाहिए, इस बयान के बाद ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री अल्बनीज ने एक बार फिर पत्रकारों को फटकार लगाई है, क्योंकि एक मुलाकात के दौरान जब एक ऑस्ट्रेलियाई पत्रकार ने पूछा कि कनाडा की घटना के बाद जो कुछ भी जस्टिन ट्रूडो ने भारत के बारे में कहा है और जो जानकारियां ट्रूडो के मुताबिक सामने निकल के आ रही हैं एक सिख आतंकी के हत्या को लेकर के, अब भी क्या अल्बनीज प्रधानमंत्री narendra modi को बॉस कहेंगे? इस सवाल के जवाब में अल्बनीज थोड़ा रुके, लेकिन वो नाराज भी हुए और उन्होंने पत्रकार से पूछा कि क्या आप मुझसे सवाल कर रहे हैं? पत्रकार से आगे उन्होंने कहा, अगर आपने ऐसा कहा तो हाँ, मैंने ऐसा कहा था। अल्बनीज ने एक तरह से उस ऑस्ट्रेलियाई पत्रकार को आईना दिखाया और साथ ही ये भी कहा कि क्यों उन्होंने pm modi को बॉस कहा था, और हमने आपको पहले ही बताया कि बॉस कहने के पीछे कारण क्या था, क्योंकि भारत ऑस्ट्रेलियाई संबंध इस समय बहुत मजबूत है और चीन की दुस्साहसपूर्ण कोशिशों को रोकने में जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और अमेरिका प्रयास कर रहे हैं G4 के जरिए, वो भी पूरी दुनिया जानती है। वर्तमान परिस्थितियों में ऑस्ट्रेलिया भारत के रणनीतिक मजबूती की स्थिति को समझता है, इसलिए अमेरिका के साथ ऑस्ट्रेलिया भी भारत को हर एक मुद्दे पर सहयोग कर रहा है, जहां तक वो सकारात्मक मुद्दे हों अगर ऐसा ऑस्ट्रेलिया समझता है तो वो ऐसा कर रहा है और इस संदर्भ में अल्बनीज के नेतृत्व में पूरा ऑस्ट्रेलिया भारत के साथ है। लेकिन अब पत्रकार ये सवाल करते हैं कि pm modi बॉस हैं, इसलिए क्योंकि कनाडा के प्रधानमंत्री ट्रूडो ने आरोप लगाया है कि उनके देश में भारत के स्पाई अर्थात खुफिया संगठन के लोगों ने निज्जर की हत्या करवाई। वो निज्जर जो खालिस्तान मूवमेंट चलाता है और खालिस्तान के लिए फंड इकट्ठा करता है। खालिस्तान के लिए कनाडा में फंड इकट्ठा करने वालों को ट्रूडो बहुत सहानुभूतिपूर्ण नजरिए से देखते हैं और उनके समर्थन में लोकतंत्र की आड़ में ढेर सारी बातें करते हैं। अमेरिका ने इस पर प्रतिक्रिया दी और ट्रूडो को नेक सलाह दी, ऑस्ट्रेलिया ने भी सलाह दी और अब ऑस्ट्रेलिया के वो अखबार जो कुछ भारत विरोधी तत्व हैं, वहां के अखबार नवीस भी हैं, वहां पर एक पत्रकार ने यह सवाल किया कि क्या अब भी आप बॉस कहेंगे? ट्रूडो ने उसको डांटा, फटकारा। ट्रूडो ने जो कहा वो हम आपको बताते हैं। अल्बनीज ने कहा, क्या सच में आपने ये सवाल पूछा? आप ये क्यों पूछ रहे हैं? आपको थोड़ा चिल करने की जरूरत है। ये अल्बनीज ने उस पत्रकार से कहा कि अब भाई चिल करिए, इतना उत्साहित होकर के और आगोश में आकर के किसी के उकसाने पर आप इस तरह के सवाल कर रहे हैं, ऐसा सवाल नहीं करना चाहिए। ये अल्बनीज ने कहा। उन्होंने कहा, आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया के जिस स्टेडियम में pm modi थे उससे पहले मैं वहां मशहूर सिंगर ब्रूस स्प्रिंगस्टीन के साथ मौजूद था। मैंने बिल्कुल सही बात कही थी। भारतीय प्रवासियों ने बेहद उत्साह के साथ pm modi का स्वागत किया था, बहुत उत्साह से। बस इतनी सी बात है, इसलिए मैंने ऑस्ट्रेलिया में pm modi का स्वागत किया, जैसा कि मैं ऑस्ट्रेलिया में आए बाकी मेहमानों का स्वागत करता हूं। ये अल्बनीज ने कहा।
Your foreign ministry says it's raised concerns with the Indian government about its alleged role in the death of British Sikh activist in Canada. You raised those concerns personally with Mr. Modi at the G20, and do you regret calling him boss when he came restaurant?
Seriously, you should chill out a bit. You know, we're at a venue where Bruce Springsteen played the last time I was there, and I made the point that the reception he got from the community, which was a very broad-based community, were there, from the Indian diaspora, welcomed him very strongly. It's as simple as that. So I welcomed Prime Minister Modi to Australia, as I welcome other guests to Australia as well. I don't talk about Five Eyes intelligence at a press conference, funnily enough.
That's why it's called intelligence, is because we don't speculate on what the intelligence is. So I don't intend to talk about Five Eyes intelligence.
हम आपको बता दें कि सिडनी के क्यूडोस बैंक एरिना में 20,000 से अधिक लोगों की मौजूदगी में अल्बनीज ने pm modi का स्वागत किया था। अल्बनीज ने pm modi का स्वागत करते हुए भीड़ से कहा था, मैंने अपने मित्र pm modi से कहा कि आखिरी बार इस मंच पर ब्रूस स्प्रिंगस्टीन को देखा था और उन्होंने भी इतना भव्य स्वागत नहीं देखा था, न उनको इतना बेहतर स्वागत मिला था जो pm modi का हुआ है स्वागत और जो pm modi को यहाँ प्यार मिल रहा है, इसलिए pm modi बॉस हैं। तो सुना आपने अल्बनीज किस तरीके से नाराज हुए उस पत्रकार के सवाल पर। आपको लग रहा होगा कि वास्तव में कनाडा के प्रधानमंत्री ने ऐसा क्या कुछ कह दिया है कि अब पश्चिमी देशों में भी इसकी प्रतिक्रिया हो रही है। हम आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, भारत, कनाडा ये सभी मिलकर के व्यापार को आगे बढ़ाने पर सहमत हुए हैं। G20 में इनकी भूमिका और G20 की उस भूमिका को आगे बढ़ाने की कवायद में है। लेकिन ट्रूडो जिस तरीके से खालिस्तानी आतंकियों के प्रोपेगेंडा में पढ़ करके भारत के साथ संबंध खराब कर रहे हैं, उससे भारत और कनाडा के संबंध तो खराब हो ही रहे हैं, साथ ही इन देशों के संबंध खराब होंगे और उससे जो ये अंतरदेशीय व्यापार हो रहा है इन देशों के बीच में, और उसके माध्यम से पूरा एक चेन बनेगा और पूरी दुनिया का व्यापार उससे जुड़ेगा, उसमें बहुत बड़ी रुकावट पड़ सकती है। शायद ट्रूडो ये नहीं समझ रहे हैं, क्योंकि उनको अपने घरेलू राजनीति में आतंकियों की जो फंडिंग हो रही है, आतंकियों का जो सहयोग मिल रहा है, उसको लेकर के वो ज्यादा गंभीर हैं बनस्पत की भारत के साथ संबंधों को बेहतर करने की। जबकि कनाडा और भारत के रिश्ते कम से कम और किसी मुद्दे पर खराब नहीं है, लेकिन पिछले कई वर्षों से जिस तरीके से कनाडा में खालिस्तानी आतंकी प्रभावी हुए हैं और वहां पर एंटी हिंदू, एंटी सनातन फीलिंग्स को वो जगजाहिर कर रहे हैं, उसका उभार कर रहे हैं और विभिन्न कार्यक्रमों में ऐसे कुछ बातें की जाती हैं, कुछ ऐसे स्लोगन्स दिए जाते हैं जिससे लगता है कि कनाडा में एंटी हिंदू, एंटी इंडिया और एंटी भारत एक फीलिंग बनाई गई है और अब उसका उभार इस कदर प्रभावी हो गया है कि ट्रूडो भी मजबूर हैं। बहरहाल कनाडा और भारत के रिश्ते तो आने वाले समय में पता चलेगा कि क्या उसकी स्थिति होगी, लेकिन जिस तरीके से अल्बनीज से वहां के पत्रकार ने सवाल किया और उन्होंने उसको एक फटकार के अंदाज में उसका जवाब दिया, इससे इतना तो तय है कि कम से कम ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका जैसे देश भारत का इस मुद्दे पर साथ दे रहे हैं और पाकिस्तान को इस पर मिर्ची लगी है कि अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन जैसे देश भारत का साथ दे रहे हैं और कनाडा को समझा रहे हैं कि वो भारत की संप्रभुता की रक्षा करें, उसका सम्मान करें, लेकिन ट्रूडो है कि मानने वाले नहीं। आखिर में ये मजबूरी उनकी क्या है ये भी आप सभी जानते हैं। लेकिन इतना जरूर है कि निज्जर की हत्या के बाद ट्रूडो ने जो प्रोपेगेंडा किया है और खालिस्तानी आतंकवादियों के रणनीति में वो जो फंसे हैं, उससे भारत और कनाडा के संबंधों के साथ साथ पूरी दुनिया के साथ संबंधों में पर एक चोट लगी है, जिसको लेकर के अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देश चिंतित हैं। और अब वहां के कुछ अखबार जो भारत विरोधी तत्व हैं वो अब सवाल कर रहे हैं और इसी उद्देश्य से अल्बनीज से सवाल किया गया। लेकिन अल्बनीज ने उस पत्रकार को फटकार लगाई और कहा कि हाँ, मैंने कहा था और pm modi boss हैं, ये इन्हीं कारणों से कहा था, उसमें कुछ भी गलत नहीं है। आप हमारे इस खबर और विश्लेषण से कहां तक सहमत हैं, अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
VK news, राष्ट्र के नाम।